दोस्तों जो आज का वीडियो होने वाला है एक कंपैरिजन वीडियो होने वाला है, जहां पर मैं इस एयर कंडीशन को LG का डुअल इन्वर्टर ac है, इसको हम लोग कंपेयर करेंगे वोल्टास के वन टन इन्वर्टर ac के साथ। और ये सारे पैरामीटर्स है जहां पर हम लोग कंपेयर करेंगे design, remote control features, warranty, service, price, सभी चीजों को कंपेयर करने के बाद और सबसे इंपॉर्टेंट पैरामीटर कूलिंग कौन से ac की बढ़िया है, सब कुछ आपको लाइव कंपेयर करके बताने वाले इस वीडियो में। तो वीडियो होने वाला बहुत ही धमाकेदार, तो वीडियो को शुरू करते हैं। लेकिन उसके पहले अगर हमारे चैनल पे आप पहली बार विजिट किया तो सब्सक्राइब का बटन दबा दीजिए, घंटी बजाइए, टनटना। शुरुआत करते हैं वीडियो की। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है राकेश, आप देख रहे हो happy guide. Let's get started. तो दोस्तों इस कंपैरिजन को शुरू करने के पहले कुछ आपको इंफॉर्मेशन देना चाहूंगा इस प्रोडक्ट के बारे में। तो यहाँ पे जो LG का ये एयर कंडीशन है, LG one ton five star inverter AC है और इसका जो एग्जैक्ट मॉडल है आप स्क्रीन पर देख सकते हो। और बात करें कंपैरिजन जिससे हम लोग कर रहे हैं वो वोल्टास का one ton five star inverter AC है और उसका भी एग्जैक्ट मॉडल आप स्क्रीन पर देख सकते हो। इसी के साथ ही साथ यहाँ पे बात करें कुछ और सिमिलैरिटीज के बारे में जो आपको दोनों ही एयर कंडीशन में सेम देखने को मिलती है, तो यहाँ पे आपको हंड्रेड परसेंट कॉपर कॉइल कंडेंसर दोनों ही एयर कंडीशन में आपको देखने को मिल जाएगा। इसी के साथ ही साथ ये जो एयर कंडीशन को हम लोग कंपेयर करें, इसकी जो बाइंग लिंक है आपको डिस्क्रिप्शन में हमेशा की तरह तो मिल ही जाएंगे। साथ ही साथ कुछ रिकमेंडेड ac है, समर का सीजन चल रहा है उसमें आपको हेल्प हो जाए इसके लिए हमने सारे रिकमेंडेड ac उसकी जो बाइंग लिंक है डिस्क्रिप्शन में डाल दी है। तो दोस्तों यहाँ पे बात करें LG के इंडोर यूनिट डिजाइन के बारे में, तो यहाँ पे आपको डिजाइन काफी बढ़िया देखने को मिल जाती है। और बात करें इसकी बिल्ड क्वालिटी के बारे में, तो यहाँ पे जो इसकी बिल्ड क्वालिटी है काफी डिसेंट आपको देखने को मिल जाती है। प्लास्टिक का बना हुआ इंडोर यूनिट है, लेकिन जो इसकी प्लास्टिक की क्वालिटी है काफी प्रीमियम आपको देखने को मिल जाती है और लुक्स में जो इंडोर यूनिट है देखने में बहुत ही बढ़िया लगता है। और दूसरी तरफ बात करें वोल्टास के इंडोर यूनिट डिजाइन के बारे में, तो वहां पर भी आपको प्लास्टिक का इंडोर यूनिट देखने मिल जाएगा, लेकिन जो प्लास्टिक की क्वालिटी है उतनी ज्यादा प्रीमियम आपको देखने को मिलती है। एक डिसेंट क्वालिटी का आपको प्लास्टिक देखने मिल जाएगा इंडोर यूनिट में, और जो लुक्स है उतना अच्छा नहीं है अगर मैं उसको LG के इंडोर यूनिट से मैं कंपेयर करूं। और दोस्तों कंपैरिजन में आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं रिमोट कंट्रोल फीचर्स लुक्स कैसे हैं, तो यहाँ पे आपको कुछ इस प्रकार का रिमोट कंट्रोल देखने मिल जाएगा LG के ac में, और यहाँ पे बहुत सारी फीचर्स के साथ आता है। अगर आप जानना चाहते हो कि सारे फीचर्स किस ढंग से काम करते हैं, तो मैंने डेडिकेटेड वीडियोस बनाए हैं, स्लीप टाइमर सारे फीचर्स कवर किए, तो ऊपर मैं लिंक कर दूंगा आई बटन में, जरूर जाके चेकआउट करना। और उसके बाद बात करें वोल्टास के ac का जो रिमोट है वो एक ओल्ड स्टाइलिश रिमोट है और काफी बड़ा डिजाइन में आता है, थोड़ा अजीब ही लगता है, और वहां पे आपको बहुत ही लिमिटेड फीचर्स मिल जाते हैं। अगर मैं इसको इस रिमोट को कंट्रोल को कंपेयर करूं वोल्टास के एयर कंडीशन के रिमोट के साथ, तो यहाँ पे जो रिमोट कंट्रोल का भी जो लुक्स, डिजाइन और फीचर्स है उतना अच्छा मुझे नहीं लगा जब मैं इसको पर्सनली यूज कर रहा था। तो यहाँ पे LG के साथ मेरा एक्सपीरियंस काफी बढ़िया रहा। और अब जिस पैरामीटर की मैं बात करने वाला हूँ वो मोस्ट इंपॉर्टेंट पैरामीटर है एक एयर कंडीशन के लिए। जी हाँ दोस्तों, मैं बात कर रहा हूँ कि कूलिंग कौन से एयर कंडीशन की बढ़िया है। तो यहाँ पे दोस्तों बहुत सारे टाइम तक मैंने यूज़ किया, काफ़ी दिनों से यूज़ कर रहा हूँ और दोनों ही एयर कंडीशन को यूज़ करने का मुझे ऐसा लगता है कि वोल्टास के एयर कंडीशन का जो एयर थ्रो है काफ़ी ज़्यादा अच्छा है और कूलिंग भी काफ़ी जल्दी कर देता है और कूलिंग भी काफ़ी अच्छी होती है। अगर मैं कंपेयर करूं उसको LG के AC से, तो LG के AC में कूलिंग अच्छी है, उसमें भी फास्ट होती है, लेकिन अगर टाइम अगर मैं टाइमर लगा के चेक करूं कि भाई कौन सी एयर कंडीशन जल्दी कूलिंग करती है, तो शायद वोल्टास की AC जल्दी कूलिंग करती है और कूलिंग काफ़ी स्ट्रॉन्ग कूलिंग आपको महसूस होगी अगर आप यूज़ कर रहे हो इस एयर कंडीशन को। और वो LG के AC में वैसा नहीं आपको देखने को मिलेगा, एयर थ्रो भी थोड़ा बहुत ही कम है इस एयर कंडीशन का और जो कूलिंग है थोड़ी सी थोड़ी सी एकदम बोलते हैं ना माइल्ड कूलिंग आपको महसूस करने को मिलती है। तो कूलिंग के मामले में यहाँ पे हैंड्स डाउन वोल्टास ज़्यादा बेटर परफॉर्म कर रहा है। और जो अगला पैरामीटर है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट पैरामीटर है एक इंडियन कंज्यूमर के लिए। जी हाँ दोस्तों, मैं बात कर रहा हूँ इलेक्ट्रिसिटी कंजम्पशन के बारे में कि कौन सी AC में कंजम्पशन ज़्यादा हो रहा है। तो यहाँ पे इस AC को अगर मैं अगर मैं आपको बताऊं बिजली का बिल तो अराउंड कुछ पाँच सौ रुपये के आसपास महीना एक आएगा। और वोल्टास की AC की बात करूं तो वहां पे आपको 600 से 700 का बिल आ जाता है पर महीने। तो दोनों ही AC को अगर मैं यूज़ किया एक महीना डेडिकेटेड, और वहां पे मैंने नोटिस किया कि दो सौ रुपये का फर्क आया वोल्टास के AC में। यहाँ पे फिलहाल पाँच सौ रुपये में काम हो जा रहा है। हालांकि मेरे पास कोई ऐसा एग्जैक्ट मतलब ऐसा डिवाइस नहीं है कि जिससे मैं चेक कर पाऊँ कंजम्पशन कितना हो रहा है, कितना यूनिट आ रहा है, लेकिन एक अंदाज के तौर पे बताऊं तो इतना फर्क मुझे देखने को मिला। तो वोल्टास के AC में दो सौ रुपये मुझे ज़्यादा लगे, लेकिन यहाँ पे एक चीज़ ध्यान रखिए कि दोनों AC में आपको एक इलेक्ट्रिसिटी सेवर का ऑप्शन मिल जाता है रिमोट कंट्रोल में, जिसको यूज़ करके आप इन दोनों को बैलेंस कर सकते हो। तो उतना ऐसा घबराने की जरूरत नहीं कि भाई वोल्टास वाला ज़्यादा लेता है। ये मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है, शायद आपके साथ ऐसा ना हो। और अब बात करते हैं एक खास पैरामीटर जो है सर्विस का, कि भाई कौन से ब्रांड वाले अच्छी सर्विस दे रहे हैं। तो बात करें LG के बारे में, तो LG की जो सर्विस है काफ़ी अच्छी है जहां तक मैंने एक्सपीरियंस किया, और यहाँ पे आपको ज़्यादा स्ट्रगल नहीं करना पड़ता। अगर कुछ आपको प्रॉब्लम आती है या फिर कुछ इंस्टॉलेशन करवाना है तो उस समय आपको ऐसा कुछ प्रॉब्लम नहीं आती, टचवुड। और बात करें वोल्टास में, वोल्टास में भी आपको सर्विस काफ़ी अच्छी देखने को मिलती है, लेकिन यहाँ पे मैंने एक चीज ऑब्जर्व की, जब मैं इंस्टॉलेशन करवा रहा था वोल्टास की AC का, तो वहां पे जो इंस्टॉलेशन पर्सन आए थे वो प्रोफेशनल नहीं थे, वो थर्ड पार्टी वेंडर के थ्रू आए थे, वो डायरेक्टली वोल्टास से टीम से नहीं आए थे। वो एक चीज़ मुझे अच्छी नहीं लगी। और साथ ही साथ यहाँ पे इंस्टॉलेशन की जब मैं बात कर रहा हूँ तो इंस्टॉलेशन चार्जेस को हम लोग कैसे भूल सकते हैं। तो जो LG का इंस्टॉलेशन चार्जेस है, मैंने जब लिया था तो अराउंड फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज़ का इंस्टॉलेशन चार्ज लिया था मुझसे। और जब मैं वोल्टास का करा रहा था तो उस समय कुछ साढ़े सात सौ या आठ सौ रुपया इंस्टॉलेशन चार्जेस लिए थे प्लस जीएसटी, ठीक है। और इसी के साथ ही जब आप AC लेते हो तो उस समय आपको कुछ पैरामीटर का ध्यान रखना है कि जैसे आपको इंस्टॉलेशन चार्जेस तो देने ही है, एक्स्ट्रा कॉपर वायर लगता है उस समय भी आपको एक्स्ट्रा देने पड़ेंगे, और ब्रैकेट वगैरह लगवा रहे हो कंप्रेसर रखने के लिए तो उस समय भी आपको एक्स्ट्रा कॉस्ट होते हैं, तो उस चीज़ का भी ध्यान रखिए। तो बाकी कॉस्ट जो है दोनों ही ब्रांड के सेम है, लेकिन बात करें सर्विस के बारे में तो सर्विस में आपको थोड़ा सा इंस्टॉलेशन उतना अच्छे से नहीं करते वोल्टास वाले, जहां तक मैंने एक्सपीरियंस किया। बाकी LG वाले काफ़ी बढ़िया करके गए थे क्योंकि वो LG के ड्रेस कोड में भी आए थे, वोल्टास में ऐसा कुछ नहीं था, वो एक जनरल टी शर्ट वी शर्ट ही पहन के आए थे। तो दोस्तों दोनों ही एयर कंडीशन के अगर मैं कंप्रेसर को कंपेयर करूं तो यहाँ पे जो LG का कंप्रेसर है थोड़ा सा एकदम साइलेंटली काम करता है, आवाज़ बहुत ही कम है, एकदम मस्त काम करता है। लेकिन वोल्टास की तरफ बात करें तो वोल्टास में थोड़ा सा नॉइज ज़्यादा आता है, आवाज़ हाँ करके ज़्यादा ही आते रहता है। हालांकि LG में वैसा नहीं देखने को मिलता। और वहाँ पे बिल्ड क्वालिटी डिज़ाइन लुक्स की तो उतना हम लोग ध्यान नहीं देते क्योंकि वो तो घर के बाहर साइड विंडो साइड में रखा होता है, तो उतना वो लुक्स में उतना फ़र्क नहीं पड़ता। उन्नीस बीस का फ़र्क है लुक उसके साइज में, तो आई डोंट थिंक इट इतना मैटर करेगा। बट कंपैरिजन के लिए मैंने आपको बता दिया कि आपको कुछ ऐसा एक्सपीरियंस करने को मिलेगा कंप्रेसर के मामले में। इसी के साथ ही साथ अब सवाल उठता है कि भाई प्राइसिंग कितनी है। तो यहाँ पे LG का जो आपको ये वन टन का फाइव स्टार इन्वर्टर AC अगर आप लेने जाओगे तो तकरीबन थर्टी फोर थाउजेंड रुपीज़ के आसपास मिल जाएगा। और बात कर ले वोल्टास की AC में तो वोल्टास का AC आपको लगभग thirty one thirty two thousand rupees के मिल जाएगा। तो ये दोनों में ज़्यादा ही नहीं, दो तीन हज़ार का फ़र्क है। लेकिन यहाँ पे अब आपको डिसीजन लेना है कि कौन सा एयर कंडीशन आपको लेना चाहिए। अगर आप कंफ्यूज हो कि भाई एक टन का ले, दो टन का ले, इन्वर्टर ले, नॉन इन्वर्टर ले, फाइव स्टार ले, थ्री स्टार ले, तो यहाँ पे एक dedicated AC buying guide video बनाया, ऊपर लिंक कर दूंगा, जरूर जाके चेकआउट करना, काफी इंफॉर्मेशन वहां पे मिल जाएगी। और यहाँ पे जो रिकमेंडेड AC है, बाइंग लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगी, वहां से चेकआउट कर लीजिए। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक करना, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि अगला वीडियो बहुत ही धमाकेदार होने वाला है। तो वीडियो में नोटिफिकेशन आते रहे, बेल आइकन दबा के रखिए। और मैं आपको मिलता हूं अगले वीडियो में। Till then keep smiling and keep watching Happy Guide. Bye bye.